Welcome Rudy. आपने जो है वो SSC MTS 2022 की जो है वो Notification देखी होगी और इसमें जो है वो आप सभी अगर EWS कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो कैसे आपको Reservation मिलेगा, इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल में बात करूंगा। So watch this video till end. Okay, कुछ जो है वो पॉइंट्स मैंने लिए हुए हैं जो कि इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। वो पॉइंट्स हैं जैसे इंट्रोडक्शन, ये सभी हो चुका है। क्रूशियल डेट मैं आपको बताऊंगा, वैलिडिटी आपकी सर्टिफिकेट की कब तक रहती है EWS की, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, फॉर्मेट कैसा होता है EWS का वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप सर्टिफिकेट कैसे बनवा सकते हो, अगर आपके पास वैलिड सर्टिफिकेट नहीं होगा तो क्या प्रॉब्लम्स होंगी, उसके बाद जो है वो प्रोविजनल और क्लियर का क्या कुछ मतलब है, और स्टेट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट का भी कुछ लोचा होता है तो वो भी मैं आपको डिस्कस करूंगा, और कुछ bonus tips. So watch this video till end ताकि आपकी जो ये भी सारी डाउट्स हैं तो वो सारी क्लियर हो जाए। ओके, तो सेकंड पॉइंट की ओर चलते हैं, क्रूशियल डेट। तो देखिए जो क्रूशियल डेट होता है वो last date of form filling होता है। ओके, तो यहाँ पे जो आप देखोगे कि last date for receipt of online application, तो यही आपका क्रूशियल डेट है। ओके, जो कि है 17/2/2023। इस बात को ध्यान से रखें, 17 फरवरी 2023, इसी दिन तक जो है वो आपका क्रूशियल डेट माना जाएगा। और ये इंपॉर्टेंट डेट है क्योंकि इसी से पहले आपका सारा सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी जो है वो आपका सर्टिफिकेट मान्य होगा और आपको अपने दस्तावेज, दस्तावेज सत्यापन में कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो देखिए इसमें जो है वो आप सभी को क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी और क्या एज रिलैक्सेशन ये सभी मिलता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। ओके, तो देखो अगर आप पहले मैं बात कर लेता हूँ कि एज रिलैक्सेशन की, तो अगर आप एज रिलैक्सेशन का लिमिट देखोगे तो EWS कहीं भी नहीं होता है। तो यानी कि अगर आप EWS कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। ओके, बहुत सारे कैंडिडेट्स कमेंट करते हैं इसलिए ये पॉइंट मैंने ले लिया है वीडियो के स्टार्टिंग में ही। ओके, उसके बाद जो है वो मैंने आपको क्रूशियल डेट बता दिया है। अब देखो यहाँ पे Reservation एंड सर्टिफिकेशन जो है यहाँ पे आपको स्क्रॉल करोगे तो ये जो ऑफिशियल, अ, PDF है, ओके, ऑफिशियल Notification का PDF है जो कि SSC के द्वारा जो है वो जारी किया गया हुआ है। तो वही मैं यहाँ पे आपको इसी से आपको रेफरेंस से सारी चीज़ें समझा दूंगा। ओके, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, तो देखो इसमें जो है वो अगर आप पेज नंबर 7 में जाओगे तो यहाँ पे जो है वो, अ, आपके Reservation के बारे में, अ, 6 नंबर पेज में जाओगे तो यहाँ देखोगे process and certification and format of certificates. Okay, तो इसी में जो है वो आप देखोगे ये वाला पॉइंट्स अगर आप पढ़ो फर्स्ट 7.1, तो इसमें लिखा गया हुआ है कि जो भी कैंडिडेट Reservation लेना चाहते हैं उनको प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में SC, ST, OBC, EWS, PWD, ESM category, अ, का सर्टिफिकेट होना चाहिए। और अगर वो ये सर्टिफिकेट ये सभी प्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं तो फिर जो है वो उनका, अ, Reservation नहीं मिल पाएगा। ओके, तो ये चीज़ आप सभी को ध्यान रखना चाहिए कि आपका सर्टिफिकेट वैलिड होना चाहिए और अगर कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो फिर आपका कैंडिडेचर भी कैंसिल हो सकता है, मीन्स फर्जीवाड़ा ये सभी आपको नहीं करना है। ओके, अब देखो यहाँ पे जो है वो, अ, आप सभी अगर देखो यहाँ पे तो क्रूशियल डेट के बारे में लिखा गया हुआ है। Crucial date for claim of SC, ST, OBC, EWS, PwBD status or any other benefit which is fee concession, reservation, age relaxation etcetera which were not specified otherwise will be closing date of receipt of online application. इसका क्या कहने का मतलब है कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो S C S T O B C जिस भी कैटेगरी से लाई करते हो तो वो सभी आपका last date of form filling के पहले का ही होना चाहिए। ओके, उसी दिन से पहले का अगर आपका सर्टिफिकेट होगा तो आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, लेकिन कुछ केसेस में अगर आपका बाद का भी सर्टिफिकेट रहता है तो ज़्यादा ही दिक्कत नहीं होगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से दस दिन पहले का सर्टिफिकेट प्रोड्यूस कर दो, वैसा नहीं चलेगा। ओके, उस केस में आपको जो है वो प्रोविजनल में डाल दिया जाएगा। अब देखो कैसा आपको सर्टिफिकेट ये सभी बनवाना है वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और मैक्सिमम जो कि कैंडिडेट्स होते हैं वो उन्हें पता नहीं होता है, तो इसलिए जो है वो ये बात मैं डिस्कस कर देता हूँ। ओके, तो देखो यहाँ पे मैं दो पॉइंट्स मैंने कवर कर चुका है और यहाँ तीसरा पॉइंट मैं बता देता हूँ, validity of validity of E W S certificate. Okay, तो validity of E W S certificate जो है वो होती है एक फाइनेंशियल ईयर। फॉर सपोज़ अगर आप जो है वो दो हज़ार बाईस में अप्रैल 2022 के बाद कभी भी सर्टिफिकेट अगर आप बनवाए होगे तो वो इकतीस मार्च 2023 तक जो है वो एक्सपायर कर जाएगा। ओके, ये सर्टिफिकेट का रूल होता है। तो आपको ये बात समझना होगा कि इस एग्ज़ाम के लिए पर्टिकुलरली आपका अप्रैल 2022, एक अप्रैल 2022 के बाद कभी भी सर्टिफिकेट बना होना चाहिए और वो एक जो सत्रह दो दो हज़ार तेईस है उससे पहले होना चाहिए। ओके, तो आपका सर्टिफिकेट एक चार दो हज़ार बाईस के बाद और ये ऊपर वाला डेट से पहले होना चाहिए। आपको इस दोनों बीच का ही सर्टिफिकेट रहेगा तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय। लेकिन अगर आपका सर्टिफिकेट एक चार दो हज़ार बाईस से पहले का है या फिर आपका सर्टिफिकेट सत्रह दो दो हज़ार तेईस के बाद का है तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। ओके, तो इसलिए आप कोशिश करें कि अगर आपने सर्टिफिकेट अभी तक नहीं बनवाया है तो जितना जल्दी बनवा लें तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है ये सभी भी मैं आपको वीडियो में आगे डिटेल में बताऊंगा। ओके, तो देखिए कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं आपको दिखा देता हूँ और फॉर्मेट भी बता देता हूँ फॉर्मेट कैसा है। तो ये जो है वो फॉर्मेट है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसको आप डाउनलोड कर लेना। ओके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उससे। एंड देखो यहाँ पे कुछ चीज़ें जो कि लिखी हुई हैं वो मैं आपको समझा देता हूँ क्या क्या है इस फॉर्मेट में। तो यहाँ पे जो है वो नेम ऑफ गवर्नमेंट हो जाएगा, यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर हो जाएगा, यहाँ पे डेट हो जाएगा, वैलिड ईयर, यहाँ पे आपका बेसिक सा details, name, father's name, address, ये सभी, और यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर। ओके, फिर यहाँ पे आपका नेम, आप जिस कास्ट से बिलोंग करते हो वो, और यहाँ पे आपका जो है वो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होगा, और यहाँ पे जिस भी ऑफिसर से आप साइन करवा रहे हो वो। ओके, तो ये तमाम चीज़ें जो है वो मेंशन रहेंगी। अब देखो इसमें जो है वो दो पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एक है फाइनेंस वैलिड ईयर और एक है फाइनेंशियल ईयर। तो इसको समझ लो ज़रा आप, क्योंकि वैलिड ईयर जो है वो आपका 2022 से लेकर 2023 होना होना चाहिए और आपका जो है वो जो फाइनेंशियल ईयर है वो 2021 से, ओके, 2021 से 2022 होना चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि आपका सर्टिफिकेट जो है वो 2022-23 वाले जो है वो ईयर में बनेगा। ओके, और आपको कोशिश करनी है कि आप 31 मार्च 2023 से पहले भी सर्टिफिकेट बनवा लो। हो सकता है कि कोई कैंडिडेट हो जो कि वीडियो मेरा 17 फरवरी 2023 के बाद देख रहे हों, तो वो कोशिश करे कि आप 31 मार्च 2023 से पहले बनवा लें। ओके, तो ये दोनों में ऐसा फील होगा, ऊपर वाले में जो है वो वैलिड ईयर में 2022-2023 होना चाहिए और ये 2021-22 आपका फाइनेंशियल ईयर में होना चाहिए। दोनों सेम नहीं होता है। अगर आपका दोनों सेम है सर्टिफिकेट में तो आप जाके उसे सुधार करवाएं। ओके, अब देखो ये फॉर्मेट है और इसका जो है वो इसका जो है वो आपको अगर अब मैं ये बताता हूँ कि सर्टिफिकेट कैसे लेना है। तो देखो यहाँ पे जो है वो मीन्स आप how to get certificate, तो यहाँ पे जो है वो देखो यहाँ पे आपका सर्टिफिकेट जो है वो इन सभी ऑफिसर से बना हो सकता है, तो आपका सर्टिफिकेट में कोई भी इशू नहीं होगी। ओके, अब देखो यहाँ पे क्या लिखा गया हुआ है, इस चीज़ को आप पढ़ोगे तो इसमें मेंशन्ड है district magistrate, additional district magistrate, collector, additional additional deputy commissioner, deputy commissioner, first class stipend magistrate, sub divisional magistrate, extra assistant commissioner, taluk magistrate, executive magistrate, chief presidency. तो ये सभी आप नाम देख रहे हो ना, इतना सारा रैंक के ऑफिसर से किन्हीं एक से आपका सर्टिफिकेट बना होना चाहिए। लेकिन सबसे आसान कौन सा है बनवाना? सबसे आसान है ये वाला 3 number points, revenue officers not below the rank of tehsildar, यानी कि आप आरओ ऑफिसर से बनवा सकते हो या फिर आप जो है वो तहसीलदार से बनवा सकते हो। तो ये सबसे आसान होता है बनवाना और इन्हीं से आप जो है वो सर्टिफिकेट बनवा लेना, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, लेकिन जितने सारे लिखे हुए हैं वो सारे ऑफिसर से भी आप बनवाओगे तो कोई भी इशू नहीं होगा। ओके, अब आते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे। अब देखो इसमें जो है वो एक पॉइंट मैं आपको बताना भूल गया कि देखो कुछ स्टेट्स में ऑनलाइन भी अवेलेबल है, मीन्स आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हो, और कुछ स्टेट्स में जो है वो आप ऑफलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो आप देखो कि अगर आपके स्टेट्स में ऑनलाइन हो रहा है तो ऑनलाइन करो, ऑफलाइन हो रहा है तो ऑफलाइन करो, विच एवर इज़ एप्लीकेबल आपके स्टेट में आप वो अब चूज़ करके आप जो है वो इससे सर्टिफिकेट ले सकते हो। ओके, सो आई होप कि ये वाला बात आपको समझ में आया होगा। एंड उसके बाद जो है वो इसके बाद मैं आप सभी को बता देता हूँ कि ये देखो इसके बाद जो है वो ये फॉर्मेट मैंने आपको दिखा दिया है, यहाँ पे जो आप देखोगे तो यहाँ पे फॉर्मेट जो है, हाँ यहाँ पे फॉर्मेट में जो है वो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ भी मांगा गया है। Okay, recent passport size photo photo जिसमें लिखा हुआ है अटेस्टेड फोटोग्राफ। तो जब भी आप फोटोग्राफ बनने के लिए देना ना, तो सपोज करो कि ये आपका फोटोग्राफ है, ओके, ये आपका फोटोग्राफ है, तो नीचे में यहाँ पे जो है वो self attested, okay, self attested ऐसे लिख देना और यहाँ पे अपना नेम, फॉर सपोज कि आ, मेरा नाम अगर राजू है, ओके, तो मैं राजू कुमार, ओके, ऐसे लिख दिया, तो ऐसा फ़ोटो जो है वो वैलिड होगा। मैं आपको एक सैंपल भी दिखा देता हूँ सर्टिफिकेट का बना हुआ। तो ऐसा सर्टिफिकेट अगर आप बनवाओगे तो आपको कोई भी इशू नहीं होगी। ओके, फॉर सपोज़ कि देखो ये वाला जो है वो सर्टिफिकेट, ये ऐसा सर्टिफिकेट आपका रहेगा तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप इस सर्टिफिकेट को कहीं भी प्रोड्यूस कर सकते हो। ओके, फॉर सपोज़ कि ये जो देखो सर्टिफिकेट जो है वो कहाँ से बना हुआ है, तो ये government of Bihar office of circle Musahari, okay, यहाँ से बना हुआ है। और income and assets asset certificate to be produced by economically weaker section, ये सभी चीज़ लिखा हुआ है। और देखोगे तो डेट यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, उनतीस चार दो हज़ार बाईस, validity valid for the year ये लिखा हुआ है बाईस तेईस, और फाइनेंशियल ईयर यहाँ पे आप देखोगे तो दो हज़ार इक्कीस बाईस, तो ऐसे जो है वो मेंशन किया गया हुआ है। और यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर, तो दो चीज़ मैंने आपको बताई थी कि देखो वैलिड ईयर और फाइनेंशियल ईयर, ओके, ये दोनों सेम नहीं होता है, दोनों एक साल आगे पीछे होता है, आपके सर्टिफिकेट में भी ऐसा ही रहेगा। ओके, और यहाँ देखो फ़ोटो के लिए तो यहाँ पे लिखा गया हुआ है, ओके, कैंडिडेट का आप थोड़ा सिग्नेचर देख सकते हो, तो ऐसा सर्टिफिकेट आपका रहना चाहिए, मीन्स फोटोग्राफ रहना चाहिए। और देखो ये डिजिटली साइंड सर्टिफिकेट है, मैं इस फॉर्म में इन, इन इसका भी PDF का लिंक दे दूंगा, आप इसे भी देख लेना कैसा ये सर्टिफिकेट है, ताकि आपको एक रेफरेंस मिल जाएगा कि सर्टिफिकेट कैसा बनता है, और आप सभी को भी ऐसा ही रिक्वायर्ड होगा। So you can just use it as a reference. Okay, so I hope कि आपको जो है वो इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आप ऐसा सर्टिफिकेट बनवाओगे तो ये हंड्रेड परसेंट वैलिड है, ऑनलाइन वाला भी चलता है, ऑफलाइन वाला भी चलता है। अब ऑनलाइन ऑफलाइन का क्या मतलब है कि यहाँ पे देखो डिजिटली साइन लिखा हुआ है, मीन्स कहीं भी आपको जो है वो ना तो ऑफिस का सील मोहर मिल रहा है और ना ही कोई सिग्नेचर है, तो ये भी चलेगा। ओके, और अगर मैं लैंग्वेज की बात करूँ तो आपका सर्टिफिकेट जो है वो इधर इन इंग्लिश, ओके, फर्स्ट आपको जो है वो कोशिश करनी है कि इंग्लिश में हो, और अगर आप इंग्लिश में नहीं सर्टिफिकेट बनवा सकते then आप हिंदी में बनवाओ। ओके, दोनों में से पहला प्रायोरिटी आपको इंग्लिश में देना है, सेकंड प्रायोरिटी हिंदी में देना है। और अगर इंग्लिश हिंदी नहीं हो पाए तब आप जो है वो चाहे तो इसे अपने रीजनल लैंग्वेज में भी बनवा सकते हो। ओके, और लेकिन आपको रीजनल लैंग्वेज में बनवाओगे तो आपको जो है वो इंग्लिश में उसका एफिडेविट भी बनवाना होगा at the time of document verification, so take care of that. अब उसके बाद जो है वो देखोगे तो ये सारी चीज़ें मैंने डिस्कस कर दी एंड मैक्सिमम पॉइंट्स जो भी हो सकती थी मैंने ली है इस वीडियो में। एंड फिर भी अगर कोई क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। हाँ, कुछ पॉइंट्स अभी बची हुई हैं वो भी देखो आप। जैसे अगर आपके पास वैलिड सर्टिफिकेट नहीं होगा तो क्या होगा, ओके, तो इन केस ऑफ कि आपके पास वैलिड सर्टिफिकेट नहीं होगा तो आपको जो है वो प्रोविजनल में डाल दिया जाएगा, ओके, या फिर कैंडिडेचर आपका कैंसिल कर भी दिया जा सकता है, ओके, तो दोनों में से कोई भी केस हो सकता है। तो अगर प्रोविजनल में डाला जाए तो आपके पास एक चांस होता है कि आप फिर से सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करके आप अपना चीज़ें क्लियर कर सकते हो। लेकिन अगर आपका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया गया तो उस केस में आप कुछ नहीं कर सकते, ओके, मीन्स आप क्विट। उसके बाद देखो स्टेट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या यहाँ पे कुछ खेल है कि फॉर्मेट जो है वो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट की अलग-अलग होती है थोड़ी सी, तो उसका भी ध्यान रखना है। और अगर आपका फॉर्मेट जो कि मैंने दिया है अगर ऐसा मैच करता है और अगर आपके फॉर्मेट में यहाँ सेंट्रल लिस्ट लिखा हुआ है तो कोई भी इशू नहीं है, ओके, तो ये भी एक बात है। सो आई होप कि मैक्सिमम जो भी पॉइंट्स हो सकती हैं इस वीडियो में मैंने ली है। फिर भी अगर कोई क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में डेफिनेटली जो है वो कमेंट। अगर आप SSC MTS की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसमें जो है वो आप यहाँ से तैयारी कर सकते हो। यहाँ पे आप जो है वो टेस्टबुक ऐप से अपनी फुल फ्लेश प्रिपरेशन कर सकते हो। टेस्टबुक ऐप को डाउनलोड करने का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। यहाँ पे आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगी देखो, यहाँ पे जो है वो 112 चैप्टर वाइज टेस्ट है, 50 सेक्शनल टेस्ट है, 61 फुल टेस्ट है, 168 प्रीवियस ईयर पेपर्स है और 3 लाइव टेस्ट है। तो इतना खासा जो है वो अच्छा खासा आपको जो है वो तैयारी करने का यहाँ पे आपको मौका मिलता है। और यहाँ पे मैं आपको देखो दिखा दूँ तो आप सेक्शनल टेस्ट देखोगे, ओके, तो इसमें आपको, आपको यहाँ पे इंग्लिश में 10, जनरल इंटेलिजेंस में 10, न्यूमेरिकल में 10, फुल टेस्ट आपको देखने को मिलेंगी, okay, full test 20, mini test 20 और यहाँ पे फुल टेस्ट ओल्ड पास्ट ऐसे प्रीवियस ईयर जो है वो 2020, 21, 2019 और 2017 का पेपर्स आपको मिलेगा, लाइव टेस्ट। तो आप यहाँ पे जो है वो बहुत अच्छा खासा प्रिपरेशन कर सकते हो टेस्टबुक ऐप से। और इस ऐप को डाउनलोड करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और अगर आप इसके बारे में पूरी जानकारी चाहते हो तो मैंने एक पूरा डिटेल्ड वीडियो बना दिया है, तो वहाँ से भी जो है वो इसके आप पूरी जानकारी ले सकते हो।